हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम करेंगे ईएमसी की Worksheet 27। तो इस वर्कशीट का टाइटल है विश्लेषण करके सीखना, Analyse and learn. देखो, सीखने का ये सबसे अच्छा तरीका होता है Analyse करना। तो हेलो दोस्तों, उम्मीद है स्कूल खुल जाने से आप सबको अच्छा लग रहा होगा। मैं ईएमसी बर्डी हाजिर हूँ इस सत्र की आखिरी वर्कशीट के साथ। देखो स्टूडेंट, ईएमसी से आपके अंदर काफ़ी लाइफ स्किल्स डेवलप हो चुकी हैं। हमने जो है 26 वर्कशीट कर चुके हैं, आज 27 वर्कशीट है जो कि आपकी आखिरी वर्कशीट है। अब क्योंकि आपके स्कूल खुल गए हैं तो अब हम एग्ज़ाम के बाद स्कूल में ही मिलेंगे। आपको पता है अब आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे। ओके, तो ईएमसी की अब जो और आपकी वर्कशीट है, जो भी एक्टिविटी, स्कूल खुल गए हैं तो हम स्कूल में ही ईएमसी पर लेंगे, तो वो हम अगले सेशन में करेंगे। और ये वाली वर्कशीट आपकी लास्ट है ईएमसी की, क्योंकि यह इस अकादमिक सत्र की आखिरी वर्कशीट है। पहले हम अपने और अपने परिवार की कुछ अचीवमेंट्स और स्ट्रेंथ को लिखते हैं जो हमने कोविड के समय में ऑब्जर्व की। तो आपको अपने परिवार की और अपनी स्ट्रेंथ, जो आपके अंदर क्या है, स्ट्रेंथ है, और जो अचीवमेंट आपने की इस दौरान, इस ड्यूरेशन में, कोविड नाइन्टीन के ड्यूरेशन में, आपके देखो घर पर रहे तो घर पर आपके सदस्यों कोई काम जो है, किसी का कुकिंग में स्ट्रेंथ थी, वो कुकिंग अच्छे तरह से कर सकता है, कोई फैमिली मेम्बर, कोई बाहर से वेजिटेबल्स को लाना, बाहर के काम अच्छे तरह से कर सकता है, किसी को डांसिंग करना आता है, किसी को पेंटिंग, तो जो स्ट्रेंथ है वो आपको लिखनी है। इसके लिए आपको अपने और आपके परिवार वालों की पीठ पर एक कागज़ टेप से लगाना है और फिर बारी-बारी से एक दूसरे की अच्छाइयाँ और स्ट्रेंथ को उस पर लिखना है। लिख लेने के बाद वह कागज़ आप निकाल कर पढ़िए और अपनी सारी खूबियों को याद रखिए, ताकि आपके सामने जब कोई चैलेंज आए तो आप अपनी इनके आधार पर उसका कॉन्फिडेंस से सामना कर पाएँ। स्टूडेंट, आप कभी भी देखना, जब आपके पॉजिटिव पॉइंट्स कोई बताता है, आपकी स्ट्रेंथ बताता है, तो आपका कॉन्फिडेंस अप होता है। तो इस एक्टिविटी के द्वारा आपके परिवार के सदस्यों का कॉन्फिडेंस भी अप होगा और जब भी कोई प्रॉब्लम आएगी, आप वो सीट जिसके ऊपर आपकी स्ट्रेंथ लिखी गई है वो जब आप पढ़ोगे तो आपका कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और आप हर प्रॉब्लम का फिर अच्छे तरह से सामना कर सकते हो। क्योंकि विश्वास से तो आपके, विश्वास जब आपको अपने अंदर होता है तो आप हर काम को बड़ी इजीली कर लेते हो।
आखिरी वर्कशीट में हम ये सोचते हैं कि हमने पिछले साल ईएमसी में क्या-क्या सीखा और कैसे सीखा। आप सोच रहे होंगे क्या सीखा तो आसान है, पर कैसे सीखा इसे कैसे सोचें। तो इस आखिरी वर्कशीट में आपको पता है कि हम कितनी वर्कशीट अभी तक कर चुके हैं ईएमसी की, 26 कर चुके हैं ना। तो उसमें आपने क्या सीखा, कैसे सीखा, ये सब आपको सोचना है। इसे समझने के लिए आइए कुछ सवालों से शुरुआत करते हैं। आप नीचे दिए गए किसी भी एक सवाल के बारे में सोच सकते हैं या इनके अलावा अपनी किसी और रुचि के बारे में भी सोच सकते हैं, जैसे कि स्विमिंग, डांसिंग इत्यादि। ओके, जैसे इसमें दे रखी है, ये देखिए, आपने साइकिल चलाना कैसे सीखा, ये देखिए, आपने पेंटिंग करना कैसे सीखा, आपने खाना बनाना कैसे सीखा, गलती करके सीखा या अभ्यास से सीखा या दूसरों से सीखा। आपको बताना है कि आपने कैसे सीखा। नीचे दिए गए गोलों में सीखने के अलग-अलग तरीके लिखे हैं। आपने जैसे भी सीखा है उन ऑप्शंस को चुनिए। ये देखिए, बार-बार करके ट्रायल और एरर से आपने बार-बार किया, पहले दस गलतियां हुई, फिर दोबारा किया नौ गलतियां हुई, फिर तीसरी बार किया दो गलतियां हुई, फिर नहीं हुई। मतलब आपने बार-बार करके ट्रायल और एरर से सीखा या एक ही बार में ट्राई करने से सीखा। आपको उस गोले को चुनना है। एक गोला भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, हो सकता है सारे भी हों। तो आपने कोई एक्टिविटी में क्या सक, हो सकता है सारे गोले किए हों। किसी और को देखने से सीखा या गलतियों से सीखा, किताब पढ़कर सीखा या दूसरों से फीडबैक लेकर सीखा। तो जो आपको ऑप्शन सही लगता है उससे आपको टिक लगानी है। सीखने के बहुत सारे तरीके होते हैं, किताबों से, इंटरनेट से, दूसरों को ऑब्जर्व करने से। इन सभी के साथ साथ आजकल की तेज़ी से बदलती दुनिया में सीखने का एक और बहुत इम्पोर्टेंट तरीका है और वो है खुद के अनुभव से मिली सीख से सीखना। यस, सेल्फ एक्सपीरियंस से सीखना। वो हमारी परमानेंट मेमोरी में जाता है जो हम अपने एक्सपीरियंस से सीखते हैं। जैसे कि आपने सीखा, ऊपर दिए गए सभी काम आपने खुद बार-बार कोशिश करने और उस प्रयास से मिलने वाले अनुभव से सीखे होंगे। आइए अब इस बात को समझने के लिए एक रिफ्लेक्टिव गतिविधि करते हैं, सोचने वाली गतिविधि करते हैं, एक्टिविटी करते हैं। रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट करना मतलब अपने किसी अनुभव के बारे में समय निकाल कर सोचना और उससे हमने क्या नया सीखा वह समझना। अनुभव से हमें अपने बारे में सकारात्मक और सुधार करने दोनों ही बिंदु मिल सकते हैं। यस, अनुभव से आपको कभी ऐसा अनुभव भी हुआ होगा कि आप किसी काम में फेल हो गए तो फिर आपने अपनी कमियां देखी कि मैंने उस काम को करने में क्या कमी छोड़ी जिसके कारण मैं सफल नहीं हो सका, तो वो भी आपका सीखना ही हो गया ना। ओके, ईएमसी की कोई गतिविधि चुनिए जिसे करने में आपको बहुत मज़ा आया है। आपने अब तक काफ़ी एक्टिविटीज़ कर चुके हैं तो कोई भी एक एक्टिविटी चुनिए जिसमें आपको बहुत मज़ा आया। ओके, ईएमसी के अलावा कोई ऐसा काम जो कुछ समय से सीखने का प्रयास कर रहे हैं, या पढ़ाई से जुड़ा या कोई और भी काम हो सकता है, जैसे कुछ नया सीखना। आपने कोई भी नया काम किया हो, आपने डांसिंग सीखी हो, पेंटिंग सीखी हो, योगा सीखी, कुछ भी नया, तो वो आपको यहाँ पर लिखना है कि वो आपने कैसे सीखा। अब दो मिनट आंख बंद करके ध्यान से उस गतिविधि के अनुभव के बारे में सोचिए। आपको उस समय कैसा लग रहा था? आपने यह गतिविधि या काम अकेले किया था या किसी और के साथ? क्या आप इसमें एक ही बार में सफल हो गए थे या आपको एक दो बार कोशिश करनी पड़ी थी आदि। हर कदम पर आपने जो सीखा उसे एक चार्ट में लिखिए। मान लो आपने डांसिंग करना सीखा तो आपने फर्स्ट डे जब डांस किया तो कैसे, क्या आप सुर ताल में कर रहे थे, लैब गाने के स्टेप पे आप अच्छा डांस कर रहे थे, या आपने धीरे धीरे दो दिन में थोड़ा और स्टेप अच्छे सीखे, फिर ऐसे कैसे आपके अंदर परफेक्शन आई? कोई भी एक्टिविटी जो आपने कुछ नया सीखा है उसके बारे में आपको चार्ट बनाकर लिखना है। और सीखने के प्रोसेस में देखो, शुरुआत इस गतिविधि या काम को करने से पहले मुझे कैसा लग रहा था, आपके अंदर कॉन्फिडेंस था। मान लो आपने डांस ही सीखा, तो जब आपने डांस सीखा तो शुरू में जब आपने डांस किया तो क्या आपके अंदर कॉन्फिडेंस था? तो हाई पॉइंट वन आया। जब सब मेरे अनुसार हो रहा था तब मैंने अपने बारे में क्या जाना। या लो पॉइंट ये भी हो सकता है, जब इस गतिविधि को करने में कुछ गड़बड़ हुई या वैसा रिजल्ट नहीं मिला जैसा सोचा था तब मैंने क्या सीखा। आप किसी जो है मान लो आपने पेंटिंग करना सीखा, ख़राब पेंटिंग बन गई तो आपको कैसा अनुभव हुआ, लो फील किया कि यार मैं तो ड्राइंग नहीं कर सकता, पेंटिंग नहीं बना सकती मैं, कैसा फील हो वो आपको बताना है। लो पॉइंट टू, लगातार कोशिश करने के बाद भी जब काम ठीक से नहीं हो रहा था तब मुझे कैसा लग रहा था। फिर दोबारा आपने कोशिश की पेंटिंग बनाने की, वो भी ज़्यादा सुंदर नहीं बनी, तो कैसे फीलिंग्स आई आपके अंदर। फिर हाई पॉइंट टू, कोशिश करते करते मैंने ऐसे क्या सीखा जिससे मैं काम में सफल होने लगा। फिर आपने जो पेंटिंग में गलतियां की वो आपको बताई गई, आपने खुद एनालिसिस किया कि इसमें ये कमी है और फिर वो कमी आपने पूरी की तो कैसा फील हुआ, आप प्राउड फील हुआ आपको अपने आप पे, जो है क्रिएटिव हूँ मैं, मैंने इतना अच्छा बनाया, तो आपको ऐसा फील हुआ। तो ये आपको फीलिंग शेयर करनी है आपको किसी भी एक्टिविटी की जो आपने कुछ नया सीखा हो। अगर आप अपने अनुभव से सीखने के बारे में और जानना चाहते हैं तो आगे बढ़ें।
कुछ सीखते समय अपना वीडियो बनाना और बाद में उसका विश्लेषण करना यह आपको अपने बारे में बहुत सारी जानकारी दे सकता है। देखो, सेल्फ असेसमेंट जो होता है, एनालिसिस हम करते हैं, मैंने कोई काम किया, उस काम में क्या कमियां थी या क्या उसमें अच्छा था, अगर हम इसका विश्लेषण करें तो खुद ही हमें सारी जानकारी मिल सकती है अपने बारे में। मान लीजिए आपको पढ़ाना या डांस करना या साइंस का एक्सपेरिमेंट करना बहुत पसंद है और आप इनमें बहुत अच्छा बनना चाहते हैं, तो कैसे अच्छा बनेंगे? आपको विश्लेषण करना पड़ेगा, एनालिसिस करना पड़ेगा। ओके, इसका एक बहुत बढ़िया तरीका है कि जब आप बच्चों को ट्यूशन पढ़ाएं या डांस रिहर्सल करें या एक्सपेरिमेंट्स ट्राई करें। मान लो आपको टीचर बनना है तो आपको स्टडी में आपका इंटरेस्ट है, तो बच्चों को ट्यूशन पढ़ाएं कि उनको समझ में आता है कि नहीं आपके पढ़ाया हुआ। डांस तो डांस की रिहर्सल करनी पड़ेगी, साइंस में इंटरेस्ट है तो एक्सपेरिमेंट्स ट्राई करने पड़ेंगे। आप अपना पंद्रह बीस मिनट का वीडियो बनाएं और तो आप बच्चों को किसी में भी जो आपने कुछ नया सीखा है उसके बारे में पंद्रह बीस मिनट का वीडियो बनाएं। बाद में उसे देखकर पता लगाएं कि आप क्या अच्छा कर रहे थे और आप क्या बेहतर कर सकते हैं। इससे आप खुद की फीडबैक दे पाएंगे और अपने अनुभवों से लगातार सीख पाएंगे। यह बिल्कुल शीशे में देखने जैसा है जिससे हमें पता चलता है हम कैसे लग रहे हैं। देखो, जब आप वीडियो बनाते हो, अपना अनुभव उसमें रिकॉर्ड करते हो, तो आप खुद एनालिसिस कर सकते हो कि क्या कमियां हैं और क्या उसमें अच्छा है। ओके, अगर आप अपना वीडियो बनाएं तो हमें भी बताइएगा कि उसे देखकर आपने क्या सीखा। जल्द ही मिलते हैं स्कूल में खूब सारी मज़ेदार ईएमसी गतिविधियों के साथ। तब तक के लिए ईएमसी की पूरी तरफ, पूरी टीम की तरफ से ऑल द बेस्ट। तो स्टूडेंट, ये आपकी लास्ट वर्कशीट थी। तो ईएमसी का जो है आपके अंदर ईएमसी की वजह से काफ़ी लाइफ स्किल्स डेवलप हो गई होंगी, क्योंकि आपने ट्वेंटी सिक्स वर्कशीट आप कर चुके हैं। तो ये लाइफ स्किल आपको भविष्य में, आपके जीवन में आगे बढ़ने में काफ़ी सहायक सिद्ध होंगी। क्यों? क्योंकि इन वर्कशीट के थ्रू आपके अंदर वो सारी क्वालिटीज़ आ गई हैं जो आपकी पर्सनालिटी के लिए ज़रूरी हैं। इस ज़माने में आगे बढ़ने के लिए वो सारी लाइफ स्किल्स जो ईएमसी के थ्रू आपके अंदर डेवलप हुई हैं, वो सब आपको एक सक्सेसफुल इंसान बनाएंगी लाइफ में। Okay student, thank you for watching this video. Have a nice day.